हाई फ्रेंड्स वेलकम टू रीना व्यास चैनल आज हम बात करने वाले हैं बात सॉल्ट की जी हाँ दोस्तों बात सॉल्ट बहुत ही रिलेक्सिंग सोप माना जाता है यह नहने के काम में तो आता ही आता है स्ट्रेस को कम करता ही करता है उसके अलावा यह बहुत सारे हेल्थ हमको देता है जैसे कि अगर आपकी मसल्स में पेन है स्टीफनेस है या फिर जॉइंट्स में पेन है आर्थराइटीस है सर्कूलेशन अग ब्लोड में सर्कूलेशन नहीं हो रहा है तो यह ब्लोड सर्कूलेशन को भी बढ़ाता है हैड़क की प्रॉब्लम है तो उसको भी ठीक करता है तो friends चलिए देख लेते हैं इसको किस तरह से बनाना है सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है Epsom Salt इसका link में आपको description box में डाल दूँगी यह जितना आपको जैसे मैंने यहाँ पे 4 चमच Epsom Salt लिया है उसके बाद में मैंने यहाँ पे लिया है सेंधा नमग जिसको rock salt भी बोलते हैं यह मैंने local market से ही लिया है लेकिन इसका link पे मैं आपको दे दूँगी यह भी मैंने एकफल लिया है जितना Epsom Salt इतना ही यह मैंने लिया है उसके बाद में इसमें मैंने कुछ dry flowers की leaf डाल दी है आप किसी भी flower का use कर सकते हैं लेकिन मैंने यहाँ पे yellow flowers और rose flowers को सुखा लिये थे actually rose flowers तो सुखे हुए हैं लेकिन यह जो yellow flowers की leaf है यह मैंने oven में इसको dry किया था क्योंकि अभी winter season चल रहा है तो यह अच्छे से सूख नहीं पाया था तो मैंने इसको oven में अच्छे से dry कर लिया अब इसको अच्छी तरह से mix कर लेंगे इसमें जो गाठे पड़ गई है नमक की वो भी आपको निकाल देना है तो friends यह बहुत अच्छी तरह से हमने इसको mix कर लिया है सारी leaves और सारा नमक अच्छे से mix हो जाना चाहिए उसके बाद में हम इसमें यूज करेंगे खुश्पो के लिए मैंने यहाँ पर essential oil का use किया है मैंने यहाँ पर lavender essential oil का use किया है क्योंकि lavender essential oil में कुछ qualities होती है यह हमको बहुत ही जादा इसके खुश्पो इतनी अच्छे होती है कि आपको एकदम relax feel करवाएगी यह skin tone को भी improve करता है और यह आपको अगर sunburn की problem है तो यह उसको भी ठीक करता है यह आपकी body को भी आपकी skin को भी detox करता है इसके बाद में मैंने इसको थोड़ा सा और beautiful decorate करने के लिए और उसके बाद में decoration के लिए इसके उपर कुछ leaves उपर से डाल रही हूँ इसमें मैंने yellow leaves डाली है और rose leaves भी dry form में इसमें डाली है तो बहुत ही अच्छा लग रहा है बहुत ही संदर लग रहा है actually मैं किसे को gift देना चाहती हूँ इसलिए मैंने इसको इस तरह से decorate किया है तो friends आप भी इस तरह से बना सकते हैं इसको आपको एक या दो चमच नहने के पानी में डालना है और उससे आपको इसको नहना है आपको बहुत ही अच्छा लगेगा आपको बहुत ही रिलेक्स फिलोगा तो friends इस channel को subscribe जरूर करना अगर आपको अच्छा लगता है और मेरे वीडियो में comment करके आप next वीडियो कौन सा देखना चाहते हैं आप ये भी लिख सकते हैं और आपको ये वीडियो कैसा लगा ये भी आप लिख सकते हैं तो इस channel को like, share और subscribe जरूर करना शेर करने से फ्रेंट दूसरों को भी इसका benefit मिलता है इसलिए मैं हमेशा share करने के लिए बोलती हूँ तो ये हमने gift पैक कर दिया है इसके ओपर एक छोटा सा flower जैसा लगा दिया है और ये gift तरह रेडी हूँ के है friends तो चलिए मिलते हैं हमारे next video में तब तक के लिए बाई बाई